हेलो बच्चों, मैं हूं अर्जुन, आपका मैथमेटिक्स मेंटर, और आज मैं आपके लिए लेके आया हूं कुछ धमाकेदार ट्रिक। जैसे कि लास्ट क्लास में हमने देखा था कि किसी भी दो डिजिट नंबर का क्यूब कैसे फाइंड आउट करना है, और आज हम देखेंगे कि किसी भी नंबर का क्यूब रूट कैसे फाइंड आउट करना है, क्योंकि ये जो कॉन्सेप्ट है ना यार, cube, cube root, square, square root, बहुत सारे स्टूडेंट को बहुत परेशान करते हैं। एग्जाम में हमें कहीं ना कहीं ऐसा एक आधा क्वेश्चन आ जाता है जहां पे इनकी जरूरत पड़ती है। तो 10th स्टैंडर्ड में बेसिक की वजह से हमारे मार्क्स नहीं जाने चाहिए, इसलिए आज हम देखेंगे कि किसी भी नंबर का क्यूब रूट फाइंड आउट कैसे करना है, और वो भी विद शॉर्ट ट्रिक। तो देखो बेटा, कुछ नंबर्स लेते हैं और उसके लिए ना हमें ये कुछ बेसिक पता होना चाहिए, जो कि मैंने आपको ऑलरेडी बताया था, लास्ट क्लास में भी बताया था कि क्यूब कैसे फाइंड आउट करते, उस टाइम पे भी बताया था आपको वन टू नाइन cubes लर्न होने चाहिए, है ना। अब, अब इसमें और क्या पता होना चाहिए, अगर आप क्लोजली यहां पे थोड़ा सा ऑब्जर्व करेंगे ना तो आपको समझ में आएगा कि जो नंबर वन से एंड होता है उसका क्यूब भी वन से एंड होता है। समझ में आ रहा है? टू से एंड होने वाला नंबर का क्यूब एट से एंड होता है, तो ऐसे ही एट से एंड होने वाला जो नंबर है उसका क्यूब टू से एंड होता है। तो कुछ समझ में आ रहा है? टू एट तो एट टू, है ना। अब वैसे ही और एक पेयर दिखाता हूं मैं आपको। थ्री से एंड होने वाला नंबर उसका क्यूब सेवन से एंड होता है, और सेवन से एंड होने वाला जो नंबर है उसका क्यूब थ्री से एंड होता है। और पेयर तो मिल गया, है ना। तो क्या हम यहाँ पे कुछ शॉर्ट ट्रिक बना सकते हैं? बिल्कुल बना सकते हैं सर। तो आपको cube root find, find out करते टाइम पे याद रखना है कि अगर हमारे नंबर में लास्ट में टू है तो हमारे आंसर में लास्ट में एट आएगा, बराबर। अगर हमारे नंबर में लास्ट में एट है तो हमारे क्यूब रूट में लास्ट में टू आएगा, तो टू का एट आएगा, एट होगा तो टू आएगा, बस इतना याद रखो। सिमिलरली दूसरा पेयर कौन सा बेटा, थ्री सेवन और सेवन थ्री वाला। अगर हमारे नंबर में थ्री होगा तो आंसर में सेवन आएगा, और हमारे नंबर में सेवन होगा लास्ट में तो आंसर में थ्री आएगा। तो ये वाला पेयर जो है, ये वाला जो कपल है, ये थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है, और बस इतना आपको याद रखना है क्यूब रूट में, ठीक है। और बाकी सर, बाकी के नंबर्स का क्या, तो आप अगर देखेंगे तो बाकी के नंबर एज इट इज आते हैं। वन है तो वन आ रहा है, फोर है तो फोर आ रहा है, फाइव है तो फाइव आ रहा है, सिक्स है तो सिक्स आ रहा है, और नाइन है तो नाइन आ रहा है, है ना। मतलब प्रॉब्लम सॉल्व। टू का एट के साथ रिलेशन है और थ्री का सेवन के साथ है, और वाइस वर्सा भी पॉसिबल है। Two eight eight two, three seven seven three, और बाकी एज इट इज, राइट।
तो चलो फिर स्टार्ट करते हैं, है ना। अब देखो पहला जो क्वेश्चन है हमारा, उसमें यार लास्ट में यूनिट डिजिट पे 8 दिख रहा है, है ना। तो सबसे पहला रूल तो ये बोल रहा है कि जैसे मैंने बोला था क्यूब रूट में लास्ट के दो डिजिट को अंडरलाइन करके रखो, तो यहाँ पे लास्ट के 3 डिजिट को करना है, क्योंकि क्यूब रूट है ना, क्यूब रूट मतलब 3, तो 3 डिजिट जो है उसको अंडरलाइन करो। और यूनिट डिजिट में क्या है, 8 है, तो डायरेक्टली आप क्या लिखेंगे, 2 लिखेंगे। 8 है तो 2 और 2 है तो 8। क्लियर। अब बचा हुआ नंबर क्या है बेटा हमारे पास, बचा हुआ नंबर तो बस 32 है सर, है ना। तो कौन से नंबर का क्यूब 32 के नजदीक जा रहा है? 2 का क्या होता है, 8 होता है, 3 का 27, 4 का 64, नहीं बहुत बड़ा है, 3 का 27 उससे क्लोज है, छोटा ही चाहिए हमें, बड़ा नहीं चाहिए ना। तो 32 के नजदीक कौन सा परफेक्ट क्यूब नंबर है, 27, और वो किसका है, 3 का है। इसका मतलब मेरा आंसर क्या आएगा बेटा, मेरा आंसर है 32। हो गया, कुछ है ही नहीं है, है ना। तो ये बहुत ही स्मार्ट तरीका है बेटा, इससे ना आप ओरली आंसर्स निकाल सकते हो, बहुत सारे क्वेश्चन के ओरली आंसर निकाल सकते हैं, क्यूब रूट फाइंड आउट करने वाले क्वेश्चंस, ठीक है। तो ये आपको समझ में आया होगा। अभी सेकंड क्वेश्चन हम लेते हैं बेटा, सेकंड क्वेश्चन, उसमें ये ट्रिक और मैं एक बार रिपीट करूंगा तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा। अब देखो सबसे पहला रूल क्या बोलता है बेटा कि लास्ट के 3 डिजिट को आपको अंडरलाइन करना है, और इसके यूनिट डिजिट में क्या है, 2 है, तो मेरे आंसर में क्या आएगा, 8 आएगा। अब बचा हुआ क्या है, यहां पे बचा हुआ नंबर है सर 195। 195 का नजदीक वाला परफेक्ट क्यूब नंबर क्या है, 3 4 5, 125 आता है, 6 का 216 आता है, 7 का 343 आता है, 43 बड़ा हो रहा है ना, 6 का 216 भी बड़ा हो रहा है, 5 का ही चलेगा फिर देखो 6 का 216 बड़ा है इससे, तो 5 का ही लेना पड़ेगा, मतलब यहां पे 5 आएगा, तो ये 51 का क्यूब है यार, मतलब इसका क्यूब रूट 51 है, सॉरी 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 इसका क्यूब रूट 58 है। मेरा आंसर क्या है यहाँ पे 58 हो गया। क्या किया मैंने, ये लास्ट में 3 डिजिट को अंडरलाइन, लास्ट में 2 है तो आंसर में 8, बचा हुआ नंबर उसका परफेक्ट क्यूब नंबर कौन सा है, है ना, वो क्या था बेटा, परफेक्ट क्यूब नंबर उसके नजदीक वाला कौन सा था, 125, तो उसका क्यूब रूट क्या है, 5। मतलब ऐसा कौन सा नंबर है जिसका क्यूब इस नंबर के नजदीक जा रहा है, तो 5 है, 5 का क्यूब 125 इससे नजदीक है, क्योंकि 6 का क्यूब अगर लेंगे तो बड़ा हो रहा है, तो इसलिए हमें 5 ही करना, समझते ना। हाँ, पुढचा क्वेश्चन बघा, याचा क्यूब रूट फाइंड आउट करायचा सर्वात पहिले सर 3 डिजिटला अंडरलाईन करा, 7 असेल तर 7 असेल तर 3, सांगितलं ना मी इकडे बघा, 2चा 8, 8चा 2, 3चा 7, 7चा 3, तर 7 असेल तर 3. आता काय राहिलं मग 148 बाकी आहे सर. 148 कोणत्या नंबरचा क्यूब 148च्या जवळ जातो, हाच आहे.
हाथ से, है ना? फाईव्हचाच आहे वन ट्वेंटी फाईव्ह, कारण जर सिक्सचा घेतलं तर टू वन सिक्स मोठा होतो, म्हणजे फाईव्ह, म्हणजे आज आन्सर आलं फिफ्टी थ्री. एकदम सोपा है ना, एकदम पांचट है ना। हाँ चलो अब यहाँ पे फिर से एक बार थ्री, तो थ्री है तो सेवन, बचा हुआ क्या है यहाँ पे? बचा हुआ है सिक्स फिफ्टी एट। कौन से नंबर का क्यूब सिक्स फिफ्टी एट के नजदीक जा रहा है? ओ ये तो बड़ा हो रहा है, तो यही आएगा, मतलब एट आएगा, तो मेरा आंसर है एटी सेवन, करेक्ट। तो इसका क्यूब रूट हो जाएगा बेटा एटी सेवन। इजी है ना। चलो आगे बढ़ते हैं और कुछ एग्जांपल्स देखते हैं। हाँ अब ये वाला देखो, फिर से एक बार थ्री डिजिट को अंडरलाइन, नाइन है तो टू का एट, एट का टू, थ्री का सेवन, सेवन का थ्री, इसके अलावा जो भी होगा वो सेम रहेगा, है ना। ये चार नंबर्स के अलावा जो भी रहेगा वो एज इट इज लिखना है। तो नाइन का क्या लिखेंगे? नाइन ही लिखेंगे। फिर बचा क्या यहाँ पे? सर बचता है सिर्फ थर्टी फोर, थर्टी फोर तो टू का एट होता है, थ्री का ट्वेंटी सेवन और फोर का सिक्सटी फोर बड़ा हो रहा है, तो थ्री का ट्वेंटी सेवन चलेगा। थ्री हो गया मेरा आंसर थर्टी नाइन, राइट। यहां पे आते सिक्स टू एट थ्री सेवन में से नहीं है, तो जो है वही आएगा लास्ट में सिक्स। अब बचा क्या है यहाँ पे सर? यहाँ पे तो थर्टी नहीं नाइन्टी सेवन बचा है, तो नाइन्टी सेवन के लिए तो मुझे यही लेना पड़ेगा, क्योंकि फाइव का तो वन ट्वेंटी फाइव बड़ा हो रहा है यार, हाँ, तो सिक्सटी फोर मतलब फोर ही चलेगा, तो मेरा आंसर आएगा फोर्टी सिक्स। क्लियर, एकदम क्लियर। तो अब कोई भी नंबर अगर आपको दिया जाता है अप टू टेंथ स्टैंडर्ड, तो बहुत बड़े नंबर नहीं आते यार, है ना। देखो हमने मैक्सिमम कितने डिजिट का नंबर लिया है, <clears throat> दो चार छह, छह बस हो गया, है ना। उससे बड़ा नंबर मतलब देखो एटी सेवन, उससे बड़ा नंबर तो नहीं आता यार अप टू टेंथ स्टैंडर्ड, तो बट ये उससे बड़े वाले नंबर के लिए भी एप्लीकेबल है। उसके लिए आपको बस इसके आगे जाना पड़ेगा। फिर क्यूब जो लर्न करते हैं ना, तो वो टेन से भी आगे वाले इलेवन ट्वेल्व के भी लर्न होने चाहिए, इसलिए ज्यादा टेंशन नहीं लेना है। हमें इससे बड़े नंबर्स नहीं आते। आपको वन टू नाइन क्यूब अगर लर्न होंगे तो आप किसी भी नंबर का अप टू टेंथ स्टैंडर्ड की मैं बात कर रहा हूं, क्यूब रूट फाइंड आउट कर सकते हैं। ठीक है बेटा, तो आई होप आपको सारे के सारे एग्जाम्पल समझ में आए होंगे। तो फिर अभी होमवर्क तो बनता है ना, है ना। आपको कितना समझ में आया ये चेक करने के लिए मैं आपको कुछ क्वेश्चंस दे रहा हूं और इनके आंसर्स एज यूजुअल आपको कहां पे बताने हैं, कमेंट बॉक्स में इनके आंसर्स आपको बताने हैं। मुझे भी देखने दो ना आपको कितना समझ में आया। ठीक है, तो बेटा आपके लिए तीन क्वेश्चंस होंगे और इन, इन तीन ही क्वेश्चन, तीनों क्वेश्चन के आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में दिखने चाहिए। ठीक है बेटा, तो आई होप कि आपको ये ट्रिक अच्छा लगा होगा। ऐसे ही अलग-अलग ट्रिक्स लेके आएंगे और हमारा मैथ्स जो है एकदम आसान बनाएंगे। तो चलो बेटा मिलते हैं हम नेक्स्ट लेक्चर में। Okay, bye bye, take care.